दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं error saving contact के ऊपर। अगर आपका नंबर सेव कर रहे हो या फिर कोई नंबर डिलीट कर रहे हो फिर भी गाइस ये एरर आ सकता है आपके फ़ोन में भी। अगर आपके फ़ोन बार क्या होता है कि अब जब भी आप कोई नंबर डिलीट करते हो तो यहाँ पे एरर सेव कॉन्टैक्ट लिखा के आ जाता है, बट वहाँ पे नंबर डिलीट नहीं होता है।
दोस्तों बहुत
और कभी बार क्या होता है कि नंबर सेव करते टाइम भी ये एरर आ जाता है और नंबर सेव नहीं हो पाता है। तो घबराने की कोई बात नहीं है गाइस, आप दो मिनट में ये सब सही कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। एंड गाइस आप लोग मेरे चैनल पर नहीं हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखो यार सबसे पहले अपने मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। तो उससे पहले अपना मोबाइल फोन का डाटा ऑन करके वाईफाई या फिर नेट ऑन करके प्ले स्टोर ओपन करने के बाद गाइस आपको गूगल डायलर सर्च करके आपको डायलर को अपडेट कर लेना है। क्या हुआ है कि गाइस यहाँ पे डायलर अपडेट हुआ है तो इसका लोगो भी सिंबल भी चेंज हुआ है, तो आप यहाँ पे एक बार अपडेट कर लीजिएगा, सिंपल सा चीज़ है। सो दोस्तों तो इसको अपडेट होने देते हैं एंड चलिए मेन ट्रिक की ओर चलते हैं।
अब।
ये तो हो गया सिंपल सा ट्रिक, अब चलिए मेन ट्रिक की ओर चलते हैं। देखो यार सबसे पहले अपने मोबाइल फोन का सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। कोई भी कंपनी का फ़ोन हो अपने मोबाइल फोन का सेटिंग ओपन कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद यहीं से मैं सही करके बताऊंगा, आपको भी ऐसे ही सेम टू सेम करना होगा। देखो सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप लिस्ट जो भी ऐप के नाम से ऑप्शन मिले तो सिंपल सा ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। फिलहाल अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप सर्च भी कर सकते हैं। सो जैसे आप ऐप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे सारे एप्लीकेशन यहाँ पे शो कर जाएंगे। अब आपको यहाँ पे फोन या फिर डायलर नाम से जो भी ऐप होंगे उसी पे क्लिक करना है, जिससे आप कॉल वगैरह लगाते हो आपको तो पता ही होगा। देन जैसे आप उस पर क्लिक कर लोगे उसके बाद देखो यहाँ पे सिंबल सेम सा लिखा हुआ है फोन नाम से, आपको उसे भी क्लिक करने के बाद स्टोरेज यूजेज पे क्लिक करना है। स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन ऊपर नीचे कहीं भी दिख सकता है गाइस, मैं फटाफट बता रहा हूँ। देन उसके बाद क्लियर डाटा और क्लियर कैच का ऑप्शन दिख जाएगा, देख सकते हो क्लियर डाटा और क्लियर कैच। आपको सिंपल सा क्लियर डाटा जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो ओके कर देना है। इससे आपका जो भी प्रॉब्लम थे वो सारे सही हो जाएंगे hundred and ten percent. And guys अगर आपका ये सब नंबर वगैरह डिलीट करते हो या फिर नंबर सेव करते हो वो सारे सेव हो जाएंगे, आप सेव करके देख लेना। अगर आपका फिर भी कोई एरर आ रहा है तो वो हमें कमेंट में बता सकते हैं या फिर INSTAGRAM पे हमें मैसेज कर सकते हैं। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों।